नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 15 जनवरी बाद बढ़ सकता है कोरोना का संक्रमण। 15 जनवरी के बाद झारखंड में कोरोना के केस बढ़ने की आशंका डॉक्टरों ने जताई है। उनका मानना है कि दुनिया में इसके प्रसार और छुट्टियों को लोगों के ट्रेवल के कारण मध्य जनवरी के बाद झारखंड में कोरोना का संक्रमण बढ़ने के आसार हैं। हालांकि इससे निपटने के लिए भी स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से तैयारी में है। बता दें, अभी झारखंड में कोरोना का संक्रमण भले ही पूरी तरह कमांड में हो, लेकिन आगे ऐसी ही स्थिति बनी रहेगी, इसको लेकर राजधानी के उन डॉक्टरों ने संदेह जताया है। Ranchi में कोरोना टेस्टिंग के नोडल अधिकारी के रूप में सेवा दे रहे डॉक्टर अखिलेश झा ने बताया है कि राज्य में 15 जनवरी के बाद संक्रमण के मामले बढ़ सकते हैं। बता दें, डॉक्टर अखिलेश झा ने कहा है कि इसके पीछे वजह यह भी है कि अभी तक का अनुभव बताया जाता है कि दुनिया के किसी हिस्से में कोरोना के केस बढ़ने के बाद पहले देश के कुछ राज्यों में केस बढ़े हैं, फिर उसके बाद दो से तीन सप्ताह बाद ही झारखंड में कोरोना का संक्रमण बढ़ने लगते हैं। इस बार भी ऐसी ही संभावना बनी हुई है। राजधानी Ranchi सहित राज्य के कई इलाकों में सोमवार को आसमान में छिटपुट बादल छाए रहे, वहीं कोहरा और धुंध भी रहा। मौसम केंद्र Ranchi ने तीन और चार जनवरी को भी राज्य के पंद्रह जिलों में कोहरा और धुंध बनने का अनुमान लगाया है। मौसम केंद्र Ranchi ने इन पंद्रह में से नौ जिलों में कोहरा की वजह से लो विजिबिलिटी के लिए ऑरेंज अलर्ट और छह जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम केंद्र ने अपने पूर्वानुमान में देवघर, जामताड़ा, dumka, पाकुड़, साहेबगंज, गोड्डा, सरायकेला, खरसावां, पूर्वी सिंहभूम में घना कोहरा और धुंध की वजह से विजिबिलिटी 50 मीटर से 200 मीटर से कम होने की संभावना जताई। साथ ही इन जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। सरना धर्म कोड मांग को लेकर 8 जनवरी को महारैली। सरना धर्म कोड की मांग को लेकर सोमवार को हरमू मैदान Ranchi में केंद्रीय सरना समिति की बैठक हुई। बैठक की अध्यक्षता करते हुए अजय तिर्की ने कहा है कि 8 जनवरी को सरना धर्म कोड मांग को लेकर हरमू मैदान में महारैली की जाएगी। इसमें सभी जिले से सरना धर्मावलंबी भारी संख्या में पहुंचेंगे। उन्होंने कहा है कि आदिवासियों को बचाने के लिए सरना धर्म कोड की लड़ाई लड़नी होगी। 2023 में हर हाल में सरना कोड लागू करना होगा। आदिवासियों की पहचान बचाने के लिए हरमू मैदान में राज्य भर के हजारों आदिवासी सरना झंडा के साथ पहुंचेंगे। मौके पर अजय तिर्की, ज्ञान कश्यप, चंद्रदेव बालचून सहित कई उपस्थित थे। झारखंड आंदोलनकारी स्मारक का शिलान्यास Ranchi में आज। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा के प्रधान सचिव पुष्कर महतो ने सोमवार को बताया है कि जयपाल सिंह मुंडा की जयंती पर तीन जनवरी को झारखंड आंदोलनकारी स्मारक का शिलान्यास किया जाएगा। Ranchi के चिरौंदी में झारखंड आंदोलनकारी स्मारक निर्माण का शिलान्यास किया जाएगा।
इस स्मारक में सभी झारखंड आंदोलनकारियों के नाम अंकित किए जाएंगे। जयपाल सिंह मुंडा की जयंती को झारखंड आंदोलनकारी दिवस के रूप में मनाया जाएगा। झारखंड आंदोलनकारी अल्बर्ट एक्का चौक से लेकर जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम परिसर तक जुलूस की शक्ल में पहुंचेंगे। इस दिन बोकारो के चकरी, बाघा टोंगरी व बोकारो स्टील सिटी में, पूर्वी सिंहभूम के बोडाम, गुमला के रायडीह व बिशुनपुर, dumka के जरमुंडी व रामगढ़, लातेहार के बरवाडीह, लोहरदगा के कुड्डू, गढ़वा के रमना, सिमडेगा के कोलेबिरा में भी जयंती मनाई जाएगी। झारखंड के 33 पुलिसकर्मियों को मिला मेडल। झारखंड में पुलिस पदाधिकारियों को उनकी सेवा के लिए मेडल से सम्मानित किया गया है। झारखंड के पुलिस महानिदेशक और पुलिस महानिरीक्षक कार्यालय के प्रस्ताव पर गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग की अनुमति के बाद तीन कैटेगरी में पुलिस सेवा के लोगों को मेडल से सम्मानित किया गया। झारखंड के 33 पुलिस पदाधिकारियों और कर्मियों को विशिष्ट सेवा के लिए पदक प्रदान किया गया है। बता दें, 15 नवंबर 2022 को राज्य स्थापना दिवस के मौके पर पुलिस महानिदेशक और पुलिस महानिरीक्षक कार्यालय के प्रस्ताव पर गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने मुहर लगाई थी। तीन कैटेगरी में पदक दिया गया है। एसटीएफ Ranchi के पुलिस अवर निरीक्षक गणेश चंद्र पान को विशिष्ट सेवा के लिए झारखंड राज्यपाल पदक से नवाजा गया। वहीं लातेहार जिला में तैनात पुलिस अवर निरीक्षक राजीव कुमार भगत और पुलिस अवर निरीक्षक दिव्य प्रकाश को वीरता के लिए झारखंड मुख्यमंत्री पदक मिला है। उसके अलावा सराहनीय सेवा के लिए आईजी अपराध अनुसंधान विभाग असीम विक्रांत मिंज, पुलिस उप महानिरीक्षक अनिश गुप्ता को दिया गया है। झारखंड में बेरोजगारी दर में 18 फीसदी की वृद्धि के साथ पांचवें स्थान पर। झारखंड में बेरोजगारी की दर 18 प्रतिशत होने के साथ देश के पांचवें स्थान पर है। Centre for monitoring Indian economy के नए आंकड़े आने से सियासी गलियारी में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। बता दें, बीजेपी ने हेमंत सरकार पर निशाना साधा है तो सत्ता पक्ष ने भी विपक्ष पर तगड़ा पलटवार किया। Ranchi को लेकर centre for monitoring Indian economy के नए आंकड़े ने झारखंड की राजनीति को गरमा दिया है, क्योंकि सीएमआईई के आंकड़े के अनुसार झारखंड में बेरोजगारी दर बढ़ी है। दिसंबर 2022 में बढ़कर अठारह प्रतिशत हो गया है। वहीं राष्ट्रीय स्तर पर बेरोजगारी दर दिसंबर 2022 में आठ पॉइंट तीन जीरो फीसदी है। बता दें, सीएमआईई के बेरोजगारी दर के आंकड़े को लेकर झारखंड में आरोप प्रत्यारोप शुरू हो गया है। भारतीय जनता पार्टी ने जहां हेमंत सोरेन सरकार को रोजगार देने के मुद्दे पर पूरी तरह फ्लॉप बताया, वहीं पार्टी के विधायक सीपी सिंह ने तंज कसते हुए कहा है कि जो हेमंत सोरेन सरकार युवाओं से यह वादा करके सत्ता में आई थी कि स्नातक पास बेरोजगारों को पाँच हजार और स्नातकोत्तर पास बेरोजगारों को सात हजार रुपये का बेरोजगारी भत्ता देगी, उसकी सरकार में बेरोजगारी दर अठारह प्रतिशत तक जा पहुंची है।
श्री समेत शिखर जी को बचाने के लिए जैन समुदाय का आमरण अनशन 16 जनवरी तक स्थगित। श्री समेत शिखर जी को बचाने के लिए 26 दिसंबर से चले रहे आमरण अनशन को 16 जनवरी 2023 तक के लिए स्थगित करने का ऐलान विश्व जैन संगठन ने किया है। संगठन की ओर से ऋषभ बिहार जैन मंदिर में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में संगठन के अध्यक्ष और आमरण अनशन पर बैठे संजय जैन ने यह जानकारी दी है। जैन ने बताया है कि बीजेपी सांसद मनोज तिवारी ने आमरण अनशन स्थल पर आकर बताया कि केंद्रीय वन मंत्री ने पंद्रह दिन में मांगों को मनाने की सार्वजनिक घोषणा की गई, जिसके बाद आमरण अनशन 16 जनवरी तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। सीएम हेमंत सोरेन मां छिन्नमस्तिका मंदिर में की पूजा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को रजरप्पा स्थित शक्तिपीठ मां छिन्नमस्तिका मंदिर में सपरिवार पूजा अर्चना की। मुख्यमंत्री के साथ उनके पिता राज्यसभा सांसद व पूर्व मुख्यमंत्री शिबू सोरेन, माता रूपी सोरेन, पत्नी कल्पना सोरेन और भाभी व विधायक सीता सोरेन भी पूजा अर्चना में शामिल हुई। पूजा अर्चना के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि माता के दरबार क्षेत्र में मेरी जन्मस्थली भी है। आज परिवार के सभी सदस्यों के साथ माता का आशीर्वाद लेकर नए साल की शुरुआत की है। माँ छिन्नमस्तिका की कृपा से राज्य सुख, शांति और समृद्ध और बढ़ेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को रजरप्पा मंदिर पहुँचने पर न्यास समिति के सदस्यों के द्वारा बुक्के देकर और शॉल ओढ़ाकर उनका स्वागत किया गया। आदमखोर तेंदुआ ने गढ़वा के बाद अब लातेहार में मचाया उत्पात। गढ़वा जिले के रंका और चिनिया क्षेत्र में उत्पात मचाने वाले आदमखोर तेंदुआ को मारने या पकड़ने की तैयारी की गई है। इसके लिए वन विभाग ने हैदराबाद निवासी अधिकृत हंटर नवाब अली खान से संपर्क किया है। वहीं गढ़वा के वन अधिकारी ने पीसीसीएफ वन प्रणाली से हस्तक्षेप कर इस मामले में उचित निर्णय लेने का आग्रह किया है। गढ़वा के लोगों के साथ हंटर नवाब को भी तेंदुए को पकड़ने या मारने के लिए आदेश मिलने का इंतजार है। मालूम हो कि आदमखोर तेंदुआ ने पंद्रह दिनों के भीतर गढ़वा जिले के भंडरिया, रंका, चिनिया, रमकंडा आदि प्रखंड में आतंक मचाए हुए हैं। उसने अब तक तीन बच्चों को मार चुका है। इसमें रोदो, सेवाडी एवं कुशवार गाँव में एक एक बच्चों को अपने शिकार बना लिया। बता दे कई पशुओं को भी वह जख्मी कर चुका है। देश में कहीं से कर सकेंगे वोटिंग, चुनाव आयोग का नया प्लान। देश में अब कहीं से वोटिंग की जा सकेगी। प्रवासी मतदाताओं की सुविधा को देखते हुए चुनाव आयोग ने रिमोट वोटिंग पर काम करना शुरू कर दिया है। इससे घर से बाहर रह रहे वोटरों को चुनाव के वक्त घर आने की मजबूरी नहीं होगी, वे वहीं से वोट कर सकेंगे। भारत निर्वाचन आयोग नई दिल्ली द्वारा दिनांक 16 जनवरी 2023 को सुबह 11 बजे से विज्ञान भवन नई दिल्ली में राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के लिए बहुनिर्वाचन क्षेत्र prototype remote electronic voting machine की कार्यप्रणाली का प्रदर्शन किया जाएगा। इस अवसर पर आयोग की तकनीकी विशेषज्ञ समिति के सदस्य भी उपस्थित रहेंगे।
आज जयपाल सिंह मुंडा की जयंती झारखंड राज्य के लिए कुर्बानी देने को तैयार थे, पर कांग्रेस ने दिया था धोखा। सबसे पहले अलग झारखंड राज्य का सपना देखने वाले जयपाल सिंह मुंडा आदिवासियों के बड़े नेता थे। आदिवासियों को अधिकार दिलाने के लिए उन्होंने सड़क से लेकर सदन तक संघर्ष किया। उन्होंने संविधान सभा में भी आदिवासियों के अधिकारों की आवाज़ बुलंद की। अलग झारखंड राज्य के लिए वह हर कुर्बानी देने के लिए तैयार थे। उन्होंने कांग्रेस पर भरोसा दिया, लेकिन उन्हें धोखा मिला। इसका एहसास होते ही उन्होंने कांग्रेस पार्टी से नाता तोड़ लिया। बिहार के उप मुख्यमंत्री के पद से भी इस्तीफा दे दिया। बता दें, जयपाल सिंह मुंडा के निधन के तीन दशक बाद 15 नवंबर 2000 को अलग झारखंड राज्य तो बना, लेकिन उनकी उम्मीदों के अनुरूप आदिवासियों का उत्थान अब तक नहीं हुआ है। Ranchi से सटे खूंटी जिला में 3 जनवरी 1903 को आदिवासी परिवार में जन्म लेने वाले जयपाल सिंह मुंडा ने Ranchi और इंग्लैंड से पढ़ाई की थी। झारखंड के मंत्रियों के लिए Ranchi स्मार्ट सिटी में तैयार हो गया बंगला। नए साल पर झारखंड सरकार को सभी मंत्रियों को भी एक नया तोहफा मिलने जा रहा है। Ranchi के स्मार्ट सिटी में मुख्यमंत्री समेत कुल ग्यारह मंत्रियों के लिए बंगले का निर्माण आखिरी चरण में है। हैदराबाद की एक कंपनी को इन सभी बंगलों के निर्माण की ज़िम्मेदारी दी गई है। बता दें, धुरवा में स्मार्ट सिटी परिसर में एक कैंपस के अंदर सभी ग्यारह बंगलों का निर्माण किया जा रहा है। जुड़को के निर्देश में बन रहे इन ग्यारह बंगलों का निर्माण करीब सत्तर करोड़ रुपए की लागत से किया जा रहा है। झारखंड के सरकारी स्कूल के शिक्षक 20 मार्च तक कक्षा तीन के बच्चों को सिखाएँगे पढ़ना लिखना। साल 2023 का आगाज हो गया है। नए साल में स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग सरकारी स्कूलों, शिक्षकों और बच्चों को टारगेट कर कई काम करेगा। इसे लेकर शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने शिक्षकों के बीच मार्च 2023 तक के लिए कई टास्क दिए हैं। इसमें सबसे प्रमुख यह है कि कक्षा तीन के बच्चे आगामी 20 मार्च तक पढ़ना लिखना सीख ले। शिक्षा सचिव ने जो टास्क दिए हैं उसे पूरा करने की ज़िम्मेदारी जिला शिक्षा पदाधिकारी की है। वहीं शिक्षा व्यवस्था में सुधार के लिए सचिव ने एक निर्देश भी जारी किया है। जारी निर्देश में कहा गया है कि अब क्लास में स्कूली बच्चे मोबाइल नहीं ले पाएँगे। झारखंड के सरकारी स्कूलों में बच्चों को यूनिफॉर्म के लिए मिलेगी नगद राशि। झारखंड के सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं को जिन्हें अब तक पोशाक की राशि नहीं मिल सकी है, उन्हें नगद राशि मिल सकेगी। बैंक खाता नहीं होने के कारण पंद्रह लाख छात्र छात्राओं को पोशाक की राशि नहीं मिल सकी है, जिससे वे नई पोशाक नहीं खरीद सके। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग नगद राशि भुगतान की तैयारी कर रहा है। इसके लिए प्रस्ताव कैबिनेट में शिक्षा विभाग भेज सकता है। राज्य के अड़तीस लाख स्कूली बच्चों में से करीब तेईस लाख बच्चों का बैंक खाता है। उन्हें उनके बैंक अकाउंट में डीबीटी के माध्यम से पोशाक के लिए निर्धारित राशि दे दी गई है। इससे संबंधित बच्चों को पोशाक खरीदी गई है।
झारखंड में नए साल के जश्न में 45 करोड़ की शराब गटक गए लोग। नए साल के जश्न में लोग डूबे हुए हैं। लोगों पर अभी भी खुमारी छाई हुई है। वहीं झारखंड में लोगों ने नए साल का स्वागत बड़े ही जोर शोर से किया। बता दें, लोगों में इस कदर उत्साह है कि महज दो ही दिनों में लगभग 45 करोड़ रुपए की शराब की झारखंड में बिक्री हुई। इससे सरकार काफ़ी खुश है। कोरोना की चौथी लहर की सुगबुगाहट के बीच राज्य में नए साल पर लोगों ने जमकर जश्न मनाया है। होटल से लेकर छोटे बड़े सभी पार्कों में न्यू ईयर सेलिब्रेशन जोरों पर है। बता दें, जानकारी के अनुसार 45 करोड़ की शराब गटक गए हैं। हालाँकि अभी आधिकारिक आंकड़े आने बाकी है। अनुमान लगाया जा रहा है कि यह आंकड़ा और भी बढ़ सकता है। सीएम हेमंत के फैसले से फार्मासिस्टों ने जताई चिंता। गांव-गांव में दवा दुकानें खोलने और दसवीं पास से दवा बंटवाने के सीएम हेमंत सोरेन के बयान पर अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन के सदस्यों ने आपत्ति जताई है। उन्होंने कहा है कि गांव-गांव में दवा दुकानें खोलने का निर्णय तो सराहनीय है, पर दसवीं पास से दवा बंटवाने की योजना सही नहीं है। बता दें, अखिल भारतीय फार्मासिस्ट एसोसिएशन के सदस्यों ने सरकार के उस फैसले पर आपत्ति जताई जिसमें सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि गांव-गांव में दवा दुकानें खोली जाए और दसवीं पास से दवा बंटवाई जाएगी। नए साल पर बाबा मंदिर में डेढ़ लाख श्रद्धालुओं ने किया जलार्पण। देवघर पहुँचे पर्यटकों समेत स्थानीय लोगों ने बाबा बैद्यनाथ की पूजा अर्चना कर नए साल की शुरुआत की है। नए साल के पहले दिन बाबा मंदिर में जलार्पण करने आए भक्तों की काफ़ी भीड़ देखी गई तथा सामान्य कतार करीब तीन किलोमीटर दूर बीएड कॉलेज तक पहुँच गई। आम से लेकर खास लोगों ने कतार में लगकर पूजा की है। वहीं शीघ्र दर्शनम कूपन लेकर जलार्पण करने आए भक्तों की कतार लंबी नहीं हो, इसके लिए मंदिर प्रशासन ने स्लॉट के अनुसार कूपन जारी किया। इस दौरान मंदिर का पट रात सवा आठ बजे बंद हुआ तथा पट बंद होने तक कुल एक लाख चौवन हजार आठ सौ आठ लोगों ने जलार्पण किया है। गुमला के पाँच लाख लोगों को चौदह दिनों तक बिजली संकट। गुमला के करीब पाँच लाख की आबादी को अगले चौदह दिनों तक बिजली संकट का सामना करना पड़ेगा। यहाँ एक सौ बत्तीस बाई तैंतीस ग्रिड में लगे बीस एम वी ए के बड़े ट्रांसफार्मर में खराबी आ जाने के बाद इसे आपूर्ति बंद करने का निर्णय लिया गया। बता दें, संचरण अनुमंडल गुमला ने दो से चौदह जनवरी तक शट डाउन करने का निर्णय लिया है। मरम्मत का काम दो जनवरी से शुरू हो गया है। इसी दौरान ग्रिड से संबंधित इलाके को ट्रांसफार्मर नंबर दो से लोड शेडिंग कर बारी बारी से आधी बिजली दी जाएगी। बेटी को हॉस्टल छोड़ने जा रहे एएसआई की तेज रफ्तार कंटेनर से मौत। बेटी को हॉस्टल छोड़ने जा रहे बाइक सवार एएसआई राधा गोविंद उरांव को तेज रफ्तार कंटेनर ने अपनी चपेट में ले लिया। इससे घटनास्थल पर ही उनकी मौत हो गई, जबकि पंद्रह वर्षीय पुत्री को चोट आई है। मृतक राधा गोविंद झारखंड पुलिस में एएसआई थे एवं वर्तमान में हजारीबाग में पीसीआर में पदस्थापित थे। एक घटना रांची जिले के नामकुम थाना क्षेत्र के रामपुर आर्या स्टील के समीप रांची जमशेदपुर एनएच तैंतीस की है। पुलिस ने कंटेनर व वाहन जब्त कर ली है। आपको बता दें कि मृतक बुड्डू नगर पंचायत अध्यक्ष के चचेरे भाई भी थे।
Ranchi के चान्हो के सीओ जफर हसनात सस्पेंड। Ranchi के चान्हो के सीओ अंचलाधिकारी जफर हसनात को निलंबित कर दिया गया है। जफर हसनात पर चान्हो अंचल के रानी चांचो में छल पूर्वक खरीदी गई 35 एकड़ जमीन के विक्रय दस्तावेजों को रद्द करने संबंधी आवेदन पत्र पर प्रतिवेदन व स्पष्टीकरण नहीं देने का आरोप है। इस संबंध में कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग द्वारा निलंबन की अधिसूचना जारी कर दी गई। बता दें, Ranchi जिले के चान्हो के अंचलाधिकारी जफर हसनत को निलंबित कर दिया गया है। कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। देवघर के सारवा से अगवा बच्चा बिहार से बरामद। झारखंड के देवघर जिले के सारवा थाना क्षेत्र अंतर्गत पड़ने वाले पंचडूडीह गांव से अपहृत बच्चे को सारवा पुलिस ने गिद्धौर थाना क्षेत्र के सेवा गांव जाने वाले टेम्पो स्टैंड से बरामद किया है। सारवा पुलिस ने गिद्धौर के सेवा स्टैंड से इस मामले में संलिप्त अपहरणकर्ता को भी गिरफ्तार कर लिया। दोनों को पुलिस झारखंड ले आई है। जानकारी के अनुसार सारवा थाने के पांचूडीह गांव निवासी सुनील शर्मा के सात वर्षीय पुत्र आदित्य कुमार का झाझा थाना क्षेत्र अंतर्गत पड़ने वाले कानन गांव निवासी तुलसी साव के पुत्र विक्की साव ने अपहरण कर लिया था। उसी अपहरण मामले को लेकर पंचूडीह गांव निवासी सुनील शर्मा ने सारवा थाना में कांड संख्या एक दो हज़ार तेईस की धारा तीन सौ तिरसठ के तहत मामला दर्ज कराया था। जमशेदपुर मेन प्लांट में नहीं बढ़ेगा प्रोडक्शन। नौ वर्ष के मौके पर सेंटर फॉर एक्सीलेंस में केक कटिंग समारोह के बाद टाटा स्टील के एमडी टीवी नरेंद्र ने कहा है कि जमशेदपुर मेन प्लांट में प्रोडक्शन को अब बढ़ाना नहीं चाहते। यह प्लांट शहर के बीचों बीच है। ये प्लांट करीब 1700 एकड़ में फैला हुआ है। देश विदेश में ऐसा कोई प्लांट नहीं है। जमशेदपुर में फिलहाल 11 मिलियन टन का उत्पादन हो रहा है। अब लोड देना नहीं चाहते, इस कारण इसको हम ज़्यादा विस्तार नहीं कर सकते। उन्होंने कहा है कि अब डाउन स्ट्रीम में I S W U P में रोलिंग मिल, सी आर एम बारह, टिन प्लेट और ट्यूब डिवीजन में निवेश कर रहे हैं। देवघर बाबा नगरी में कनकनी और कोहरा का कहर। देवघर की बाबा नगरी में कड़ाके की ठंड से जनजीवन कुछ हद तक प्रभावित हो गया है। सोमवार को कोहरे के साथ इस वर्ष सबसे ठंडा दिन रहा। मौसम विभाग के अनुसार सोमवार को देवघर का न्यूनतम तापमान 13 डिग्री और अधिकतम तापमान 18 डिग्री दर्ज किया गया। कोहरे की वजह से दिल्ली व कोलकाता से आने वाली फ्लाइट कैंसिल कर दी गई। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार इस सप्ताह तापमान में लगातार गिरावट आने की संभावना है।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सात जनवरी को चाईबासा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सात जनवरी को चाईबासा आएंगे। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले के टाटा कॉलेज मैदान में उनकी सभा होगी। इसमें करीब डेढ़ लाख लोग शामिल होने की उम्मीद है। इस सभा को लेकर भाजपा की बैठकों का दौर जारी है। सोमवार को इस तैयारी को लेकर झीकपानी व टोटो प्रखंड में बैठक की गई। केंद्रीय गृह मंत्री के कार्यक्रम में कई केंद्रीय राज्य मंत्री भी शामिल होंगे। झूठ, लूट और भ्रष्टाचार हेमंत सरकार के तीन वर्ष की देन, पीएन सिंह। झारखंड सरकार के तीन वर्ष बीत चुके हैं, लेकिन राज्य की जनता को यह पता तक नहीं है कि तीन वर्ष में उन्हें क्या मिला या राज्य में कौन कौन सा विकास किए गए। सरकार के तीन वर्ष सिर्फ और सिर्फ लूट, झूठ, भ्रष्टाचार में ही बीत गए। झारखंड में बालू, कोयला, वन, खनिज संपदा को पूरी सरकारी तंत्र के साथ ही साथ सरकार में शामिल लोग एवं सरकार का सानिध्य प्राप्त लोग करने में लगे हैं। ये बातें भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सह धनबाद के सांसद पशुपति नाथ सिंह ने पलामू भाजपा जिला कार्यालय में प्रेस वार्ता के दौरान कही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.